हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। आपके लिए लेकर आए नई वीडियो जिसमें कि आपने टाइटल पढ़ लिया होगा कि उन क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे जिन क्वेश्चंस के ऊपर बहस हुई है। मतलब लोग कमेंट बॉक्स में आकर के खूब बहस करते हैं कि कौन सा सवाल सही होगा, कौन सा उत्तर फॉल्ट में जाएगा, कौन सा सवाल गलत हो जाएगा, किसका आंसर जोड़ेंगे, मार्क करेंगे, नहीं करेंगे। तो ये वाली बात जो हो रही है ना, इस पर थोड़ी सी चीज़ें कर लेते हैं, मतलब चार पांच सवाल जो है उनको डिस्कस कर लेते हैं। बाकी आप लोग भी बहुत होशियार हैं और आप लोग अगर मान लो आपको कोई और आंसर पता हो या कुछ और पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में आकर के सीधे सीधे लिख सकते हैं। और ये जंग नहीं है, मतलब हमारे बीच में लड़ाई नहीं हो रही है कि आप ज़्यादा होशियार हैं या मैं बता रहा हूँ, तो बस जस्ट फॉर द इन्फॉर्मेशन, और ये इन्फॉर्मेशन का ट्रांसफ़र है, मैं आपको भेज रहा हूँ, आप मुझे भेज रहे हो, तो इसी से ही म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है और इसी से ही आदमी सीखता भी है। तो देखिए ऐसा है कि कुछ सवाल जो जिन पर आपके कॉन्फ्लिक्ट्स थे, जिन पर बात हो रही थी, उनको मैं लाया हूँ आपके सामने। तो जिसको जो सही लगेगा वो कमेंट में आकर के बता देना, और जो मुझे सही लग रहा है मैं उस पर बात कर ले रहा हूँ। तो करते हैं शुरू वीडियो को। पहला सवाल हमारा ये है, ठीक है। पहला सवाल हम शक्कर वाले से ही शुरू कर लेते हैं, जो शक्कर वाला क्वेश्चन था हमारा, जिसमें कि आपने देखा था कि सवाल पूछा गया था कि भाई फैसियोला जो है वो लीवर से किसके द्वारा अटैच होता है, फैसियोला लीवर से कैसे अटैच होता है, ये सवाल पूछा गया था। तो यहाँ था चार सकर, दो सकर, वन सकर, हुक और हुक्स ओनली। तो यार देखो ऐसा है कि आपका जो फैसियोला होता है उसके पास टू सकर्स होते हैं, सबको पता है। तो उसके लिए मैंने अलग अलग जगह से देखा है कि क्या है क्या नहीं है। तो जो आपकी कोटपाल है उसकी ये कटिंग यहाँ पर लगी हुई है। कोटपाल में एक बाद में थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए, तो वहाँ पर आपको देखो ये सवाल लिखा है कि for attachment Fasciola has, attachment के लिए फैसियोला के पास क्या होता है, चार sucker and hook, two sucker, two sucker and hooks, hooks only. तो मुझे लगता है ये सवाल यहीं से उठाया था इन्होंने, मतलब बिल्कुल उठा हुआ सवाल दिख रहा है आपको भी। तो यार यहाँ पर एक थोड़ी सी बात है कि जो इसका आंसर कोटपाल ने दिया है, बुक में जो आंसर दिया है वो आपका बी दिया है, यानी टू सकर्स दिया हुआ, इन्होंने जो आंसर दिया है, ठीक है। फिर आप देखिएगा नेक्स्ट, नेक्स्ट में आप देखोगे कि ये सॉल्यूशन है। एक क्वेश्चन मैं इंटरनेट पर ढूंढ रहा था तो वहाँ पर मुझे मिला एक क्वेश्चन था, उसमें एक ऑप्शन था एंटीरियर सकर, एक था पोस्टीरियर सकर, एक था स्पाइनी क्यूटिकल ओनली, और एक ही ऑप्शन था spiny cuticle and posterior sucker. तो यार यहाँ पर देखो लिखा है कि Fasciola hepatica is one of the largest fluke in the world. The adult worm has a leaf shape with anterior end being broader than the posterior end and anterior cone shape projection that is spiny cuticle. The fluke possesses a powerful oral sucker at the end of the anterior cone and a ventral sucker at the base of the cone which allows it to attach to the lining of the bile duct. So the option D is correct. मतलब ऑप्शन जो डी था वो पोस्टीरियर सकर और ये था। तो यहाँ पर लिखा है ये, ठीक है, और ये इंटरनेट पे और जगह भी लिखा है कि बाइल डक्ट्स जो बाइलरी डक्ट्स होती हैं उनके साथ में पोस्टीरियर सकर से जुड़ा होता है, ठीक है, ओरल सकर से ये सक करने का काम करता है। लेकिन फिर आप यहाँ पर देखो ये एक वेबसाइट है जो कि web Stanford dot E D U है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि भाई averaging 30 M M in length and 13 M M in width, Fasciola hepatica is one of the largest fluke in the world. The adult worm has a very characteristic leaf shape, anterior end being broader than posterior in the anterior cone shape projection. The fluke possesses powerful oral sucker at the end of the anterior cone and ventral sucker at the base of the cone, which allow it to attach to the lining of the biliary duct. तो यार ये फिर से यहाँ पे लिखा है कि पोस्टीरियर सकर जो है वो अटैच करने का काम करता है। अब ये पोस्टीरियर के बारे में बात कर रहे हैं, एंटीरियर के बारे में बात कर रहे हैं, तो पैथोजेनिसिटी वगैरह में कहीं इधर उधर ऐसा लिखा नहीं हुआ है। एक जगह और जो है आपका कोटपाल में लिखा हुआ है, छोटी सी लाइन लिखी हुई है लास्ट में कि भाई दो जो सक-, सकर्स होते हैं, सकर से ही अटैच करता है। अब वहाँ ओरल, ओरल से लिखा है कि वेंट्रल से लिखा है कि नहीं लिखा है, तो ये एक एक्सप्लेनेशंस हैं। तो अब इसमें यार ये फंसा हुआ बात है कि ये कौन सा मान रहे हैं, पोस्टीरियर सकर ओनली मान रहे हैं, ओरल मान रहे हैं, या फिर दोनों मान रहे हैं। कॉमन बात यह है कि दोनों इन्हें मान लेना चाहिए क्योंकि अटैच करने में दोनों ही मदद करते हैं, ठीक है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट सवाल है हमारा ये कि passing of like qualities from one generation to the next is the definition. तो यार यहाँ पासिंग जो वर्ड था ना, ये खतरनाक शब्द था, इसी पर सारी बात टिकी हुई थी। तो यहाँ पर आप डेफिनेशन देख सकते हो, लिखिए हेरिडिटी की डेफिनेशन है, द ट्रांसमिशन और पासिंग ऑफ, ये सीधा सीधा वही है, passing of genetically based character from parents to the offspring. And ये क्या कहलाता है, हेरिडिटी कहलाता है। तो इनहेरिटेंस है वो उसका प्रोसेस होता है। तो बस यहाँ अगर प्रोसेस होता तो आंसर आपका इनहेरिटेंस होता, जबकि आंसर इसका हेरिडिटी होना चाहिए। अब बोर्ड ने क्या माना है मैंने देखा भी नहीं आंसर की क्या है, तो होना चाहिए हेरिडिटी, ठीक है। आप देख लीजिएगा क्या आंसर बोर्ड ने माना हुआ है। नेक्स्ट सवाल हमारा है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम वाला सवाल, डज नॉट। तो यार ये देखो, ये एक ऐसा सवाल है, ये फॉल्ट में जा सकता है, and it is the only question जो मैंने देखा है ध्यान से जो आपका फॉल्ट में जा सकता है। क्योंकि यार फॉल्ट में जाना चाहिए, क्योंकि यार जहाँ भी पढ़ोगे तो वहाँ लिखा हुआ है कि भाई ब्रोंकियोल्स जो होते हैं उनको डायलेट करने का काम करता है, ब्रोंकियो डायलेटर है, और ब्रोंकियो कॉन्स्ट्रिक्शन जो होता है वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम से होता है, सॉरी कॉन्स्ट्रिक्शन जो होता है वो आपका, अ, पैरासिम्पैथेटिक से होता है, और आपका जो डायलेशन होता है मतलब जो स्ट्रेसफुल कंडीशंस होती है तो वहाँ आपका जो ब्रोंकल्स होते हैं, ब्रोंकाई होती है, उनको चौड़ा करना होता है एयर के ट्रांसमिशन के लिए, जिससे कि सही से एयर जा सके और ओटो वगैरह मिल सके। तो ये यहाँ ध्यान रखने की बात यह है कि मसल्स इन ब्रोंकाई को क्या करता है, कॉन्स्ट्रिक्ट करता है पैसेज को। अब यार यहाँ जहाँ से मैंने उठाया वहाँ लिखा है मसल्स इन ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल नहीं लिखा है, लेकिन फिर भी कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, ब्रोंकियोल्स तक इसका कॉन्स्ट्रिक्शन जाता है। तो यार यहाँ ये सारे ऑप्शन सही हैं, स्लो करता है हार्ट बीट को भी, कॉन्स्ट्रिक्ट करता है ब्रोंकियोल्स को भी, स्टिमुलेट करता है सलाइवरी सिक्रीशंस को भी, और ये तो यार देखो सबको सही पता ही है कि हार्ट बीट को स्लो करता है, और ये स्टिमुलेट सलाइवरी सिक्रीशन ये भी सबको पता है, पेरिस्टालसिस को भी स्पीड अप कर देता है, स्पीड बढ़ा देता है, और आपका जो ब्रोंकियोल्स हैं उनको भी कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है। तो यार ये चारों ऑप्शन जो है सही ही हैं।
तो ये यार चारों ऑप्शन सही लग रहे हैं, तो ये क्वेश्चन आपका ऐसा है जो फॉल्ट में जा सकता है। तो अगर बहुत ही बड़े लेवल पे जाकर के मान लो ब्रोंकाई को इफेक्ट करता है, ब्रोंक्यूल को नहीं करता है, वो अलग बात हो सकती है, लेकिन मुझे यही ऑप्शन लगा था जिस पर बात हो सकती है, बाकी के ऑप्शन तो सही हैं ही। स्पीड करता है, स्टिमुलेट करता है, पेरिस्टालसिस को बढ़ाता है, तो सब चीज़ें सही होती हैं। क्योंकि जब आपका जो, अ, आपकी जो स्ट्रेसफुल कंडीशंस होती हैं या फिर जब आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम काम करता है तो उस टाइम पर आपका पेरिस्टालसिस नहीं होती है, डाइजेस्टिव एंजाइम वगैरह बनना बंद हो जाते हैं, क्योंकि डाइजेशन जो है वो स्लो हो जाता है, बंद हो जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा नेक्स्ट सवाल। इसके बाद एक और नेक्स्ट सवाल हमारा है जिस पर बात हो रही है, वो है ये, जिसमें कहा था embryo sac is bounded by the wall of. तो भैया देखो ये आपकी भोजवानी एंड भटनागर की सीधी सीधी कटिंग है। इसमें आपको पता ही होगा कि जो आपका सबको पता ही है कि भाई मेगास्पोर जो होता है वो आपका तीन बार माइटोसिस करता है और फाइनली एम्ब्रियो सैक बनाता है। तो ये जो वॉल होती है ये मेगास्पोर की वॉल होती है। लिखा है after the last nuclear division in the female gametophyte the cleavage are such that all the cells और embryo sac are formed within the wall of the parent megaspore and this is the answer. यहाँ लिखा है wall of the parent megaspore. अब मान लीजिए सामान्य बात हो, अगर आप सामान्य सोचोगे, सामान्य सोचना तो यार बच्चे का और हमारा भी सीधा सीधा बनता है कि मेगास्पोरेंजियम के अंदर बंद होता है। अब वॉल से कवर होता है, embryo sac is bounded by, मतलब ये थोड़ा स्पेशल सवाल था, तो मेगास्पोर ही इसका आंसर होना चाहिए, मेगास्पोरेंजियम नहीं होना चाहिए। जबकि मेगास्पोरेंजियम बहुतों ने बहुतों ने लगाया, आपत्तियां भी डाली गई होंगी, तो हमें तो लगता है यही सही है मेगास्पोर ही, और यहाँ लिखा भी है। अगर इस लेवल पे सवाल पूछा गया, मान लो भोजवानी भटनागर से पूछा गया, तो भाई वॉल ही होना चाहिए, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है। फिर आपका देखें बोर्ड क्या बनाता है, ठीक है, मतलब बोर्ड क्या बताता है वो देखते हैं। तो यार ये जो सवाल थे ना, ये थे आपके जो कि दिक्कत दे रहे थे, मतलब जो लग रहा था भाई क्या होगा। तो नेक्स्ट जो है, इसके अलावा कोई सवाल नहीं बचा है, बाकी के सवाल तो सारे सही थे ही, तो इन पर लोग बात कर रहे थे, बहस कर रहे थे। बाकी यार देखिए आप कमेंट बॉक्स में आकर के खूब बातें कर सकते हैं, खूब लिखो, थोड़ा बहुत ज्ञान हमें भी मिलेगा आपके द्वारा। और बाकी आंसर तो इनके यही हैं। और सकर वाले का थोड़ा मामला फंसा हुआ है, देखो टू सकर ही मानना चाहिए, क्योंकि यार उनकी किताब में खुद टू सकर दिया हुआ है कोटपाल की में, तो कोटपाल को तो रेफरेंस मानेंगे ही, बाकी रेफरेंस बुक तो बहुत होती होंगी, लेकिन उसको रेफरेंस मान करके टू सकर कर देना चाहिए, ठीक है ना। बाकी आपकी राय के लिए हमेशा दरवाजे खुले हुए हैं, तो राय अपनी ज़रूर दीजिएगा नीचे आकर के। थैंक यू सो मच पूरी देखने के लिए, शुक्रिया।